तो दोस्तो यदि आप एक यूटूबर हो और दोस्तो आपके वाइटी स्टूडियो के अंदर भी सेव बटन वर्क नहीं करता है तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना क्योंकि इस वीडियो के अंदर में आप सभी को save button का solution बताने वाला हूँ ठीक है अगर आप वीडियो upload करते हो private के अंदर या तो फिर unlisted करके upload करते हो उसके बाद thumbnail change करते हो, description डालते हो, tag डालते हो और फिर आप यहाँ पर जैसे save करने के लिए जाते हो, वीडियो public करने के लिए जाते हो तो आपका जो save का button है वो work ही नहीं करता है ठीक है तो अब इसका solution क्या है, इस problem को आप किस तरह से fix करते हो उसकी पूरी जानकारी में आप से भी को इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ तो वीडियो को पूरा end तक देखना वीडियो पसंद आये तो like करना, share करना और दोस्तो चैनल को भी तक आपने subscribe नहीं क्या तो जल्दी से subscribe कर लेना क्योंकि दोस्तो ऐसे ही interesting वीडियो में हमेशा आप से भी के लिए लाता रहता हूँ तो दोस्तो यहाँ पर मैं आप से भी को बता देता हूँ कि जैसी ही आप यहाँ पर कोई वीडियो अप्लोड करते हो तो उसके बाद आप क्या करते हो यहाँ पर thumbnail चैन करने के लिए आते हो या तो फिर description के अंदर कुछ लिखना चाहते हो या तो फिर tag डालना चाहते हो तो simply यहाँ पर आप इस तरह से आ जाते हो ठीक है अब दोस्तो यहाँ पर आप क्या करते हो कि मानलो के यह वाली वीडियो आपने अपलोड कर दी मानलो के कोई भी आपका जो thumbnail होता है वह thumbnail आप यहाँ पर लगाना चाहते हो तो वह thumbnail आप यहाँ से सिलेक कर लेते हो ठीक है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर यह जो प्रॉब्लम आती है वो आती है ठीक है यहाँ पर सेव का बटन ही नहीं आता है लेकिन मेरा यहाँ पर आ रहा है आप यहाँ पर देख सकते हो ठीक है उसके बाद यहाँ पर आप टेक डालते हो डिस्किप्शन डालते हो कुछ भी डालते हो तो सब कुछ यहाँ पर मतलब आपका यह जो सेव का बटन है वो व दोस्तों आप अगर इसके अंदर कुछ डिस्क्रिप्शन लिखना चाहते हो या तो फिर यहां पर कोई थमने लगाना चाहते हो तो यह आपका जो सेव का बटन है वो वर्क करेगा ठीक है लेकिन आपको 10 या 15 मिनिट वेट करना है उसके बाद ही आपका वायत इस्टूडियो के अंदर जाना है मालो के अभी आपने थमने लगा दिया तो एक बार ही यह सेव का बटन वर्क करेगा ठीक है क्योंकि अभी अब दोस्तों यहां के बटन मेरा वर्क कर रहा हैं सिम्पलिए आप यहां पर देख चुके उठीक है तो इससे तरह से आप सेव कर सकते हैं तो दोस्तों आपको ख्याल रखना ध्यान में रखना है कि अगर आप कोई वीडियोफ करते हो तो यहां पर क backwards करना चाहते हो और से यहाँ पर डाल के आपका जो प्रॉब्लम है वो स्वल कर सकते हो तो दोस्तों यह वीडियो अगर आप सभी को पसंद आया तो प्लिस वीडियो को जरू से लाइक कर देना और दोस्तों चैलर को जरू से सब्सक्राइब करके रखना क्योंकि दोस्तों ऐसे ही वीडियो में हमेशा के लिए आप सभी के लिए लाता रहता हूँ